नमस्कार राधे राधे आप सभी का मारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत हैं और आज इस वीडियो की माध्धमस मैं आप सभी को बताऊंगा कि इस बार चैत्र कृष्ण पच्छ में पढ़ने वाला एकादसी ब्रत कितने तारीक को है इसका क्या नियम है पूजा का महुत होगा और यह एकादसी का क्या महत्त है इस बारे में आप सभी को जानकारी दूंगा पर उससे पहले आप से निवेदन है कि अगर आप मारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आएं तो यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब करें बेल आइकान आल पर क्लिक करें फेस्बुक करता है यहां इसके सभी पापों से मुकति उन्हें मिल जाती है और हर परकार का सुक खस्रम्रद्धि उनके घर में सदेववास करती है यह ब्रत भगवान नारान माता लच्छमी को समरपीत है इस दिन दोनों का ही पूजन विधी विधान से करना चाहिए तो आईए आपको बता दू कि इस बार जो पाप मोचनी एकादसी चैत्र कृष्ण पच्छ में पढ़ रहा है वह कितने त पांच अप्रेल को दिन सुक्रवाल दो पहर एक बचकर अठाइस मिनत तक यह तिथी रहेगा और आपको बता दू यह ब्रत उदेया तिथी के अनुसार पांच अप्रेल को रखा जाएगा तो इस दिन जो पूजा का समय है सुभ मुहुलत है वह प्रातव छा बचकर छा मि मिनत तक रहेगा इस दिन ब्रह्म मुहुलत प्रातव चार बचकर 35 मिनत से लेकर पांच बचकर 21 मिनत तक रहेगा और ब्रत पारण का जो मुहुलत है वह छा प्रेल के दिन सुभ छा बचकर पांच मिनत से लेकर सुभ आठ बचकर 37 मिनत तक रहेगा तो देखिए यह जो ब् समय होगा ब्रह्म मोहुत का ये सारी जानकारी मैंने आपको दे दिया एकादसी के दिन का अगर पूजन का विधी अगर आपको जानना है तो मैं चैनल के अपने इस वीडियो के डिस्क्रेप्शन में अपना लिंक दे दूँगा उसमें जाकर आप इस एकादसी का जो पूरा बिधी है उस वीडियो में आप देख सकते हैं क्योंकि इसके पहले मैं एक वीडियो बनाया हूं उसमें पूरी पूरा बिधान सहित पाप मोचनी एकादसी ब्रत के बारें बताया हूं तो आपको यह जानकारी कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आल पर क्लिक करिएगा फेस्बुक पे देख रहा हैं फेस्बुक पेज को फालो करिएगा कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगते वासुदेवाई जरूर दिखिएगा नमस्कार राधे राधे